हेलो एब्रिवान कैसे हैं आप सब हम लोंग सब अभी जा रहे हैं फैंसी बजार आसाम गौहाटी का फैंसी बजार है वहाँ पर हम लोंग जा रहे हैं थोड़ा बहुत मार्केटिंग करने और इसका पहले का ब्लॉग आप लोंग देख लिजेगा उसमें सब कुछ मंदिर का दिखाएं हैं वो भी देख लिजेगा अभी हम लोंग मंदिर से भूब काके फिल निकले हैं मार्केटिंग करने के लिए और देखिए हम लोंग पहुँच भी गये हैं यहाँ पे आप बस से भी आ सकते हैं गाड़ी बुक करके भी आ सकते हैं बस का भी बहुत अच्छा सु मिन्स चोटा-चोटा समान आपका जरूरत मन्द सब कुछ मिल जाता है यह सब है बेड़ सीट का कवर है पिलो कवर बेड़ सीट साब मिल जाएगा आपको यहां बहुत सारा होलसेलर दुकान भी है हम लोग एक दुकान में गुसेंग गया भी यह देखिए यह है पूरा होल सेल दुकान यहां पर मतलब आपको एक पीस नहीं मिलेगा आपको अपना दुकान के लिए अगर चाहिए तो आपको दस पीस लेना ही पड़ेगा तभी लोग देंगे फिर हम लोग वहां से निकल के थोड़ा थोड़ा इधर उधर समान देख रहे हैं कुछ-कुछ यहां प देखें बहुत ही अच्छा अच्छा था कॉटन का भी था ऐसे डिजाइनर भी था यहां बच्चे लों का ड्रेस भी है तो आगे-आगे देखते जाईए हम लोग फिर एक तो साड़ी दुकान में घुशेंगे यहां पर कम प्राइस में 200-300 में कॉटन कूरती भी है देखिए यहां पर बहुत सारा अप्शन है कूरती का कलर अप्शन भी बहुत सारा था अच्छा प्राइस में आपको मिल जाएगा और आगे दिखी यहां बच्चे लोग का जूती कितना अच्छा अच्छा है बड़े लोग का भी है पर बच्चे लोग का बहुत सुंदर सुंदर है देख रहे हैं पूरा कलरफूल एकदम चारो तरप यहां पर इतना बड़ा सा स्टॉल लगाता है सब जूती है स्लीपर ह कि अधिद्र को आसा मिस अधी लेना था इसलिए हम लोग एक तो साढी लेने इवाले थे जिसका नाम है मिखला साडी हम लोग लिए हैं देखिए यहां पर अभी हम लोग यह शौप में आये हैं तो वह भाया दिखा रहे तो बहुत इच्छा प्राइस में आपको अच्छ अच्छा साड़ी मिल जाएगा और यह जो साड़ी दिखा रहें बहुत ही अच्छे से हम लोग को बताएं कैसे पहना है क्या करना है और बहुत ही कलर आप्षन भी दिखाएं हम लोग को तो हाम और दीदी एक एक लिए देखिए हम लोग अब कौन साड़ी लिए है आगे कानल को सब्सक्राइब कर लिजेगा अब कर दो मेरा यहां पर यह फिक्स हो गिया यलो वाला हम यलो वाला लिये उसी का नीचे जो रानी पिंक कलर का रखा हुआ है वो दिदी ली है देखिए बहुत सुन्दर सा है फिर हम लोग मार्केटिंग कर लिए सारा फिर हम लोग आ भी गए मंदीर फिर आर्टी देखने के लिए साम में यहां मंदीर में बैटने में बहुत अच्छा लगता है बहुत सारे लोग आते हैं आर्टी होता है भजन होता है माता का भोग भी मिलता है तो हम लोग सब फिर मंदीर आ गए हैं साम में बैटने के लिए यहां पर देखिए बहुत सारे लोग आये हैं हमेशा साम के टाइम में ऐसे यहां पर भीड होता है सब कोई आ जाते बैटने फिर हम और दिदी अपना यहां पर चियर मिल गया तो बैट बैट के अपना बात कर रहे थे और राजा को देखिए हम मेरे को लग रहा था राजा यहां पर photo layer है पर वो तो video बना रहे हैं फिर हम लूंका हसी आ गया है यहां पर यह राति देखने के बाद हम लोग अपना रूम में चले गए डिनर करके बाई बाई फिर मिलते नेक्स्ट वीडियो में इसका जो जो पहले का ब्लॉग नहीं देखे हैं तो जरूर देख लीजेगा बाई फिर मिलते नेक्स्ट वीडियो में और जो नए है चैनल को सब्सक्र स्क्राइब जरूर करिएगा